दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों, राशिफल के लिहाज से देखा जाए तो जुलाई का महीना सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि सूर्य, मंगल, सूर्य और बुध जैसे जो बड़े बड़े ग्रह हैं वो तो राशि परिवर्तन करेंगे ही, क्योंकि हर महीने लगभग इनका राशि परिवर्तन होता ही है। लेकिन 29 जून को शनि बकरी हो रहे हैं और इसका प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा। अब कुंभ राशि वालों के लिए भी ये परिवर्तन विशेष प्रभावी होगा। आइए जानते हैं कि किस तरीके के शुभ या अशुभ प्रभाव आप पर पड़ सकते हैं। इससे पहले अगर आप वीडियो पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। कमेंट करके बताएं वीडियो आपको कैसी लगती है और ये राशिफल आप अपनी चंद्र राशि के अनुसार देखें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब ज़्यादा देर ना करते हुए कुंभ राशि के पारिवारिक जीवन की अगर हम बात कर लें तो जुलाई राशिफल के अनुसार कुंभ राशि वालों को भाई बहनों से किसी बात को लेकर आपका झगड़ा हो सकता है, इसलिए उनके साथ स्नेहपूर्वक व्यवहार रखें। परिवार में संपत्ति को लेकर कोई पुरानी बात उभर सकती है जो मन को आशंकित करेगी। परिवार में किसी सदस्य का स्वास्थ्य भी खराब हो सकता है, इसलिए जुलाई में रोज हनुमान चालीसा पढ़ें। इससे आपको जो परिवार में संकट होगा वो दूर होगा। अब आपकी जुलाई के महीने में व्यापार और नौकरी की बात कर लें तो कुंभ राशि वालों पर मंगल इस महीने भारी है, जिससे कि इस राशि के लोगों को व्यापार में थोड़ा घाटा हो सकता है। अगर व्यापारी हैं तो बाजार में आपकी नेगेटिव छवि बन सकती है, जिससे कि आपके हाथ में कई सौदे आते आते निकल जाएंगे। किसी भी डील को करते टाइम बड़ों का परामर्श जरूर लें। गवर्नमेंट जॉब कर रहे लोगों के मन में भविष्य को लेकर आशंकाएं बनी रहेंगी, लेकिन अपने काम से संतुष्ट भी रहेंगे। प्राइवेट जॉब करने वाले जुलाई में अपने काम पर ज़्यादा ध्यान देंगे, जिससे कि बॉस भी आपसे खुश होंगे। इस महीने आपके जो वेतन है वो भी आ, आपके बॉस बढ़ा सकते हैं, आपकी वेतन वृद्धि हो सकती है। कुंभ महीने में आपके कुंभ राशिफल के लिए जुलाई के महीने में आपके शिक्षा और करियर की बात कर लें तो इस महीने शिक्षा और करियर के अनुसार कुंभ राशि वाले लोग जो स्कूल में पढ़ रहे हैं वो अपने लिए कुछ नए आइडियाज़ खोजेंगे और नई चीज़ों को सीखेंगे। नए काम करने पर अपना टाइम भी खर्च करेंगे। कुछ चुनौतियाँ हालांकि आपके रास्ते में आ सकती हैं, लेकिन आप उनका डटकर सामना करेंगे। जो हायर स्टडी कर रहे हैं उन लोगों के लिए थोड़ी निराशा हाथ लग सकती है। खास करके होटल मैनेजमेंट के जो स्टूडेंट हैं, जुलाई में अपने फ्यूचर को लेकर थोड़े परेशान रहेंगे। कंपटीटर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे स्टूडेंट को बड़ा मौका मिल सकता है। इस महीने अवसर अपने हाथ से न जाने दें। अब कुंभ राशि के लव लाइफ की बात कर लें तो जुलाई में आपके लिए ये महीना शानदार रहने वाला है। इस महीने आप पार्टनर के लिए ईमानदार रहेंगे। विवाहित लोग अपने पार्टनर के प्रति भावुक हो सकते हैं और उनके लिए कुछ नया करने का प्रयास भी करेंगे। जो अभी रिलेशन में हैं उन्हें अपने पार्टनर की हेल्थ की चिंता सता सकती है। विवाह की प्रतीक्षा कर रहे लोगों को जुलाई में जीवन साथी ढूंढने में समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। अगर आप किसी की ओर आकर्षित हैं तो वहाँ से भी आपको निराशा हाथ लगेगी। कुंभ राशि के लिए अगर हेल्थ की बात कर लें जुलाई के महीने में तो स्वास्थ्य आपका इस महीने थोड़ा कमज़ोर रहेगा। आप कमज़ोरी महसूस करेंगे और किसी न किसी बीमारी से पीड़ित रहेंगे। इस महीने अपनी हेल्थ का विशेष ध्यान रखें और किसी बात की ज़्यादा चिंता ना करें। मानसिक रूप से भी आप अनहेल्दी हो सकते हैं। आप ज़्यादा टेंशन को में लेंगे अपने आप को और थोड़ा परेशान रहेंगे। इस महीने परेशानियां दूर हों, सौभाग्य आपकी तरफ आए, इसलिए आप के लिए अगर लकी नंबर की बात कर लें तो आठ अंक और ग्रे रंग आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा और इस महीने अगर इनका उपयोग आप करेंगे तो इससे आपको समस्याओं में राहत ज़रूर मिलेगी। तो दोस्तों, ये थी आपके कुंभ राशि के लिए जो परिवर्तन या फिर कहें कि जो चीज़ें चुनौतियां आपके सामने आने वाली हैं उनका लेखा जोखा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, जो कुंभ राशि के दोस्त हैं उनके साथ शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव।